सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय नेगी। आप सभी का मेरे YouTube channel Bulbul DJ vlogs में हार्दिक स्वागत है। हाल ही में मैंने फ्लिपकार्ट से तीस ज़ीरो तीस छः एम्पेयर का Transformer ऑर्डर किया था, जो कि मुझ तक पार्सल पहुंच चुका है। तो इस पार्सल की हम आज Unboxing और review करेंगे। तो वीडियो पर बने रहिए, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पार्सल कुछ इस प्रकार से है, जो कि उठाने में काफ़ी हैवी है। इस Transformer का यूज़ हम amplifier बनाने के लिए करेंगे, जो कि एम वी कलेक्शन का 1200 वाट पी एम पी ओ है। तो आइए Unboxing शुरू करते हैं। आ, मेरा पेपर कटर शॉप में ही रह गया है, तो मैं किचन के चाकू से इसकी Unboxing कर रहा हूँ। फाइनली बॉक्स खुल चुका है। बॉक्स के अंदर Transformer की पैकिंग बड़ी अच्छी है, काफ़ी मजबूत टेपिंग की गई है, जिसे खोलने में भी काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ रही है। तो टेप खोल लेंगे और Transformer को बाहर निकालेंगे। सो फाइनली Transformer बाहर आ चुका है। तो मैं आपको इसका क्लोज लुक दिखाऊंगा। इस पर Satron कंपनी की ब्रांडिंग की गई है। इस Transformer की बाइंडिंग एल्युमिनियम की है और इसमें वायर की क्वालिटी भी ठीक ठाक है। अभी मैं आपको इसकी कौन सी वायर क्या है मैं आपको बताऊंगा। यह तीन वायर तीस ज़ीरो तीस है, जिसमें बीच वाला ग्राउंड है और जो ब्लैक कलर की है वो तीस है। और इसी के साथ में 240 वोल्ट इनपुट के लिए रेड कलर की वायर है और जो ये ब्लू कलर की वायर है ये ज़ीरो बारह की वायर है, जो कि फैन चलाने के लिए यूज़ में ली जाती है। तो ये थी Satron कंपनी के तीस ज़ीरो तीस Transformer की पूरी वीडियो। तो वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल पर ज़रूर विजिट करें। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.